Hey guys, welcome to my channel SM tarot card reading. और इस टाइम पर क्या करंट एनर्जीज है, क्या current feeling है आपके पर्सन की tarot card में देखेंगे। सो डियर गाइस, चलिए देख लेते हैं कि आपके पर्सन आपको कितना प्यार करते हैं, उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं और क्या वो आपके लिए कोई स्टेप लेंगे, उनका नेक्स्ट एक्शन आपके लिए होगा या नहीं, ठीक है। सो इसी चीज़ को देखेंगे कि अगर आज आप लोग थर्ड पर्सन की वजह से अलग हो चुके हैं तो क्या आपके पार्टनर के दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं, क्या वो आपसे रियल में लव करते हैं, अंदर से उनके प्यार है आपके लिए या ख़त्म हो चुका है, नहीं है। और अगर प्यार है, अगर फीलिंग्स ट्रू हैं, लविंग है, तो क्या वो आपके लिए कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे। दो चीज़ों को tarot card में देखेंगे। general reading है, पहले बता देती हूँ आपको। पर्सनली अगर आपको गाइडेंस मेरे से लेना है तो आप ले सकते हैं। मेरा नंबर है जो सिर्फ और सिर्फ मेरा नंबर वीडियो पर आ रहा है, तो वहीं से नंबर लें। और पर्सनली जो मेरी गाइडेंस है वो पेड सर्विस है, लेकिन आपको पूरी गाइडेंस मिलेगी। वीडियो पर से ही नंबर लें या फिर नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से निकालें। कमेंट बॉक्स में नंबर मैं नहीं ले देती हूँ, तो कमेंट बॉक्स के नंबरों से सावधान रहें। तो कितनी फीलिंग्स हैं देखेंगे, टाइमलेस है तो कभी भी आप देख सकते हैं। क्या एनर्जीज है यहाँ पर चेक करेंगे, देखिए, ठीक है। देखिए सबसे पहले एनर्जीज आई तो बहुत सारे कार्ड्स हैं, लेकिन मेरा जो ध्यान जा रहा है सबसे पहले वो इस कार्ड्स पर जा रहा है, जो कि यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपके जो पर्सन है इस टाइम पर, ठीक है, आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो सकते हो, बिल्कुल हो सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके जो पर्सन है वो आपसे बात नहीं करते हैं, ठीक है, उनकी और आपकी बातचीत होती नहीं है, आप दोनों बिल्कुल मतलब एकदम से आ, बहुत डिस्टर्बेंस रिलेशन में आ चुके हो, जो कि यहाँ पर पूरी तरीके से ये भी हो सकता है कि रिलेशन ख़त्म भी हो गया हो, ऐसा भी हो सकता है, या फिर उन्होंने बात करना छोड़ दिया है, बंद कर दी है। तो ये रिलेशन में मुझे लग रहा है एक नई शुरुआत होने वाली है आपके रिलेशन की। सो, आपके जो पर्सन है ना, क्योंकि शुरुआत में इसलिए कह रही हूँ क्योंकि एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है, क्योंकि अभी आ, के अकॉर्डिंग कांटेक्ट जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर ख़त्म हो गया है, लेकिन फीलिंग्स नहीं ख़त्म हुई है। कांटेक्ट ख़त्म होने से फीलिंग्स कभी भी ख़त्म नहीं होती है, पहली चीज़ तो ये। आ, अगर आ, फीलिंग्स ट्रू है तो, वरना लाख कांटेक्ट बना रहे और उसके बाद भी फीलिंग्स नहीं होती। तो फीलिंग्स का तो ये है, ठीक है, अगर आपके पर्सन के दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं, आप बात करो, आप बात ना करो, सेम फीलिंग्स रहेंगी। कितनी भी नाराज़गी हो फीलिंग्स चेंज नहीं होती। नाराज़गी से, गुस्से से या बात ना करने से फीलिंग्स चेंज नहीं होती, फीलिंग्स वही रहती हैं, ठीक है। और अगर आप डेली बात कर रहे हो, डेली एवरी डे बिना ना कर, लेकिन अगर फीलिंग्स नहीं है तो कभी फीलिंग्स नहीं आ सकती। तो आपके पर्सन के दिल में फीलिंग्स है, राइट, लेकिन बात भी नहीं कर रहे हो तो बात नहीं करने से फीलिंग्स ख़त्म नहीं, फीलिंग्स हैं, भावनाएं हैं, तो लविंग एनर्जीज है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर देख रही हूँ ड्रीम्स, क्योंकि ड्रीम बहुत ज़्यादा मेरे को बार बार नज़र आ रहा है, तो मीन्स आपके पर्सन बहुत ज़्यादा ड्रीम्स में देखते होंगे आपको, हो सकता है कि आपकी भी एनर्जीज हो। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये मेरे को एनर्जीज मिल रही है कि आपके साथ ये स्टेबल होना चाहते हैं, लेकिन थर्ड पर्सन का आ, थर्ड पर्सन की वजह से आप दोनों अलग हो गए हो। लेकिन आ, जैसे कि मैं देख रही हूँ कि आ, पास्ट की एनर्जीज आ रही है कि आपके पर्सन को आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, ठीक है। मैं यहाँ पर देख रही हूँ, हो सकता है कि आपने उनको बहुत ज़्यादा मतलब हर तरीके से, चाहे उनका करियर हो या फिर उनका फाइनेंस का हो या फिर उनका आ, साथ देना हो, कभी पीछे नहीं हटे आप, हमेशा हर कदम पर उनके साथ खड़े दिखाई दिए आप, क्योंकि आपके दिल में फीलिंग्स थी आपके पर्सन के लिए, ठीक है। एंड आज आपके पर्सन नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में वही चीज़ों को सबसे ज़्यादा याद कर रहे हैं, उनको वही चीज़ सबसे ज़्यादा नज़र आ रही है, वही चीज़ों के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि उन आपने तो आपकी आपने तो उनका साथ दिया, लेकिन उसके बाद भी वो किसी थर्ड पर्सन में या फिर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में आ गए, रीज़न चाहे कोई भी हो, है ना। एंड इतने एफर्ट्स करने के बाद भी आ, वो सोशल मीडिया के थ्रू या फिर किसी कोई भी फ्रेंड्स या कुछ भी उनकी एनर्जी थर्ड पर्सन की या फैमिली जो भी हो, वो तो अपना ही उन्होंने हिसाब किताब देखा है ना, और वो तो अपने हिसाब से ही जो है वो चले, आप आपकी परवाह नहीं की, आपकी केयर नहीं की, आपकी फीलिंग्स की परवाह नहीं की। तो ऐसा एनर्जीज यहाँ पर ये है कि आपके पर्सन जो है ना वो अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं एंड कहीं ना कहीं जो रिश्ता आपके और उनके बीच में पूरी तरीके से ख़त्म हो गया था या फिर आप दोनों के बीच में रिलेशन पूरी तरीके से टूट गया था, अब उस रिलेशन में मैं एक नई शुरुआत देख रही हूँ। एनर्जीज यहाँ पर है कि नई शुरुआत होगी आप दोनों के बीच में, क्योंकि आ, आपके पर्सन की जो एनर्जीज यहाँ पर ये भी आ रही है कि आ, उन्होंने अचानक से आपके साथ रिश्ता ख़त्म कर दिया, सडन चेंज होता है ना, अचानक से आपके साथ रिलेशन ख़त्म कर दिया, अचानक से बोलना बंद कर दिया, और अचानक से मना कर दिया कि बस हम इस रिश्ते को अब स्टॉप करेंगे, अभी आगे नहीं लेके जाना है, अभी अभी कुछ नहीं इस रिश्ते में करेंगे, आगे बात नहीं करेंगे, आगे नहीं जाना, आपके साथ मैरिज नहीं करना, लाइक कुछ भी, क्योंकि आ, बहुत सारे रीज़न मेरे को दिख रहे हैं। तो अभी आपके पर्सन जो है उन्होंने अगर आपके साथ रिश्ता तोड़ने के बारे में सोचा भी था या फिर मान लीजिए आपका और उनका रिश्ता भी नहीं है, स्टॉप हो गया है, टूट गया है, तो यहाँ पर एनर्जीज आ रही है कि आपके पर्सन जो है वो आपके बारे में सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं एंड किसी भी एनर्जीज में यहाँ पर ये दिखने को नहीं मिल रहा है कि आपके जो पर्सन है वो आपके साथ रिश्ता तोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि वो तोड़ना नहीं चाहते हैं। यहाँ पर सेलिब्रेशन का कार्ड है जो कि यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है कि आपके पर्सन बहुत जल्द जो है वो स्टेप लेंगे, एक्शन लेंगे आपके रिलेशन के लिए एंड आपके साथ दोबारा से इस रिलेशन को जोड़ेंगे, ऐसा मेरे को एनर्जीज मिल रही है। सो नई शुरुआत होने वाली है आपके पर्सन के साथ आपके रिलेशन की एंड यहाँ पर सेलिब्रेशन की एनर्जीज आ रही है जो कि इस चीज़ के बारे में बोल रही है कि नेक्स्ट एक्शन उनका जो है वो आपके लिए बहुत जल्द होने वाला है, लाइक मैरिज से रिलेटेड और कहीं ना कहीं आ, कुछ ऐसी चीज़ें जो शायद आपकी उनके साथ पूरी तरीके से ख़त्म हो गई है, रिश्ता टूट गया है। तो एक्शन जो जो भी लेंगे वो नेक्स्ट एक्शन जो है वो आपके लिए आपके फेवर में है। आप दोनों के बीच से मेरे को जो एनर्जीज आ रही है Thirdparty की, वो थर्ड पर्सन खुद ही जो है अगर फैमिली से है तो वो खुद ही हार मान जाएगा और आप दोनों को मिला देगा, ऐसा भी दिख रहा है मुझे। और क्योंकि फैमिली यहाँ पर सपोर्ट करती हुई नज़र आ रही है फ्यूचर में एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग, बहुत मतलब ऐसी एनर्जीज आ रही है कि फैमिली खुद ही बोलेगी आपको कि आप इस रिलेशन में जाएं, क्योंकि फैमिली खुद ही समझ जाएगी, समझ रही है इस चीज़ को, अंडरस्टैंड करेगी आपको, मतलब आपका साथ देगी, आपको सपोर्ट करेगी। यहाँ पर ये एनर्जीज आ रही है। और अगर कोई Thirdparty है आप दोनों के बीच में, फैमिली नहीं है, तो भी यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आपके पर्सन जो है वो थर्ड पर्सन का साथ बहुत जल्द जो है वो छोड़ देंगे। So dear guys, I hope so connect की होगी मेरी tarot card reading and take care, bye bye.